गुड बॉर्णिंग बच्चो आपका देन अच्छा हो आप क्लास से अतिस सित के कारण आपके क्लास में ऑफ लाइन में बादा आई हैं इसलिए आप लोगो ओनलाइन प्लासेस हम लोग देने का कोशिश कर रहे हैं और मैं आज आपको ट्रांस्पोर्टेसं बता रहा हूँ तो आप लोग जैसा कि जानते हैं कि हम लोगो कहीं आने जाने के लिए हमें कोई साधन चाहिए जैसे हमको मान लेजे यहां से हमको वोकारो जाना है तो वोकारो जाने के लिए या तो हम बस से जा सकते हैं या कार से जा सकते हैं या ट्रेन से जा सकते हैं आने हमें जादने के साधन भिन-भिन हैं, हम किसी एक साधन का प्रयोग कर सकते हैं. तो कहीं आने जाने के लिए जो हम साधन उज़ करते हैं, उसी को हम लोग बोलते हैं ट्रांस्पोर्ड रेशन. तो हमारे तीन तरह के ट्रंस्पोर्ट रेशन होते हैं एक हम लेंड के माध्यम से जाते हैं दूसरा हम लोग क्या जाते हैं हावा के मारकास के माध्यम से जाते हैं और दूसरा हम लोग जल के मारक से जा सकते हैं तो हम जो जल अस्थर के मारक से जमीन के माध्यम से जो हम जाते हैं उसे हम लोग लेंड ट्रांसपोर्ट बोलते ही लेंड ट्रांस पोटेशन बोलते ही लेंड के माध्यम से जो जाते हैं लेंड ट्रांसपोर्ट इसके बाद जो हम आकास के माध्यम से जाते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं air transport इसके बाद हम कहीं आ जा सकते हैं पानी के माधियम से, C के माधियम से Water के माधियम से जाते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं Water Transport जैसे अब मैं आप लोग को बताना जा रहा हूं कि जो अस्थल से हम किन-किन माधियम अस्थल के माधियम से जाना है आपको बताए पुछा जाए कि अस्थल के माधियम से हम लोग कहीं आते जाते हैं वैसे अस्थल से जाने वाले तीन ट्रांस्पोर्ट का ना बता है तो हम लोग बता सकते हैं बस ओटो का यह हमारे अस्थल से जाने वाले भाग है उसमें हमारे ट्रेन भी है ट्रेन से भी हम जा सकते हैं तो इसत्रह से अस्थल से जो वर्ट ट्रांस्पोर्ट जो भूमी पर चलता हो अस्थल पर चलता हो तो अस्थल पर चलने वाले गाओं तेखते होंगे कि ब्लॉक ओर्ट्स, बैलगारी, आपका ब्लोक कार्ट्स, रिकसा, टांगा, ये सारे आप लोग गाओं में चलते हुए देखे होंगे, तो ये भिलेश में आने जाने का ये साधन है, तो भिलेश ट्रांस्पोर्ट इसको हम कहेंगे, इसके बाद आप सहरों में कार, प्रेल, बस इतियारी चलते हुए देखेंगे, तो ये सारा भी हमारा क्या है, लेंड ट्रांस्पोर्ट है, आने जो ट्रांस्पो लेंड से होकर जा रहा है उसको हम लेंड ट्रांस्पोर्ट के नाम से जानते हैं इसके बाद आप देखेंगे कि हमें लॉंग बिस्टेंस जाना है और बहुत जल्दी जाना है समय को बचाना है तो इसके बचाने के लिए हम आप लोगों एरो प्ले या हेलिकोप्टर का कहते हैं एर ट्रांस्पोर्ट कहते हैं जो आकास मार्क से हमें एक जगह से दुसरे जगह ले जाता है तो हेलिकोप्टर और एरो प्लेन आपका एर ट्रांस्पोर्ट के नाम से जाना जाता है इसके बाद हम लोग देखते हैं कि हम लोग एक देशी दुसरे देश में समान को ले जाते हैं ले आते हैं या तो उसके लिए क्या करते हैं हम लोग सीफ पानी का यूज़ करते हैं तो पानी पचलने वाले जो हमारा ट्रंस्पोर्ट हैं ओ हैं सीफ हैं अस्थ्रीमर है यह जो दो हमारे जो साधन हैं उसको हम लोग वाटर ट्रंस्पोर्ट करते हैं हम एक दे से दूसरे देश में से तेल मंगाते हैं हमार देश में तेल कम होता है जितना हमको प्योग करते हैं उत्रा हमें देश में प्रयाप तेल नहीं है तो पेटोलियम पदा हम सौधी अरब से अरब कंट्री से मंगाते हैं तो यह सारे मंगाते कैसे हैं हम लोग सीब के द्वारा ट्रांस्पोर्ट कहते हैं, ये तीन माध्य हमों हमारे पास मौजूद हैं, और इनी माध्य हमों से हम कहीं आते जाते हैं, हम यात्रा करते हैं, सफर करते हैं, समान एक जगा से दुसरे जगा फिजते हैं, या लाते हैं, इसके बाद हम लोग आकास मार से एक जगा से दुसरे लगा आते जाते हैं तो यह हमारे साधन है तो प्रसूपोर्ट, इसलिए ट्राशवोर्ट को तीन भागों में वाट आ गया है, लेंड ट्राश्पोर्ट, प्र एक जामपल, बस, रेल, यह सारे हमारे लेंड ट्रंस्पोर्ट से इसके बाद एयर ट्रंस्पोर्ट में आपको एरो प्लेन और हेलिपोप्टर आता है इसके बाद वाटर ट्रंस्पोर्ट है जो हमारे सीफ है अस्टीमर है बोट है इसके माध्यम से हम लोग एक जगा से दुसरे जगा जाते हैं समान भेजते हैं समा जानते हैं, तो प्यारे बच्चों मैं आप लोग को परविश्वास करता हूँ, समझ रहा हूँ मैं कि आप समझ गये होंगे, और आप लोग को और जो प्रोब्लम हो गये, यह होंगे, ट्रंस्पोर्ट चेप्टर में होंगे, आप इसे पढ़ेंगे, इसका प्रसूतर को बना बनाएंगे, फिलेंदी ब्लेंग स्टिक्स मार्स हैं, उन्हें बनाएंगे, और आप इन्हें ग्रूप में सेंड करेंगे, धन्यवाद आपका दिन मंगल मैं हो